KK Pathak के सामने किसी का कुछ नहीं हो रहा है, लेकिन KK Pathak के नहीं चाहने के बावजूद राज्यकर्मी का तो अनाउंसमेंट हुआ।
मिला, मिला जी।
ये तो उनकी गलती है ना।
अच्छा।
ये तो शिक्षकों को लगातार टारगेट पे रखना, ये तो उनकी मंशा एक है।
हम्म हम्म हम्म। KK Pathak जी की।
KK Pathak जी की कहिए या सरकार का भी मैं कह सकता हूँ, सरकार को दिखता नहीं है क्या?
जी। हम्म।
ऐसा तो बात है नहीं, सरकार भी देख रही है कि क्या चीज़ें चल रही है।
हम्म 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 हम्म। हम्म, हम्म। नमस्कार, हमारा नाम है समरीन और आपने देखना शुरू कर दिया है live cities. देखिए 26 दिसंबर ये वो तारीख है जब नियोजित शिक्षकों के जो लगातार उनकी मांग थी, आपको मालूम है कि 26 तारीख को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में कैबिनेट की बैठक बुलाई गई थी और आपने देखा था कि पौने चार लाख नियोजित शिक्षकों का इंतजार आखिरकार खत्म हो गया। आपने देखा है कि राज्यकर्मी के दर्जे वाली नियमावली पर मुहर लग चुकी है, लेकिन आपको मालूम है कि जैसे ही इस नियमावली पर मुहर लगी वैसे ही एक नया बवाल भी खड़ा हो गया है। तो आज हम इसी मुद्दे पर सीधी बातचीत करेंगे सीपीआईएमएल विधायक Sandeep Saurav जी से। सबसे पहले बहुत शुक्रिया बात करने के लिए।
जी शुक्रिया।
तो जैसा कि मैंने शुरू में ही कहा कि नियोजित शिक्षकों का इंतजार खत्म हो गया और नियमावली पर मुहर लग गई, सबसे पहली प्रतिक्रिया क्या है Sandeep Saurav जी की?
सबसे पहली प्रतिक्रिया तो है कि Bihar के जो लाखों नियोजित शिक्षक हैं उनको नियोजन से मुक्ति के लिए हम बधाई दे रहे हैं।
जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
जो नियोजन का एक अभिशाप Bihar की शिक्षा व्यवस्था पर था, उससे लोग मुक्त हुए हैं, ये बधाई का मामला है।
जी, जी। हम्म। जी, जी।
<coughs> और ये खुशखबरी उन लोगों तक भी पहुँचे जो लोग सरकार में जब थे तो उन्होंने कहा था कि भगवान भी धरती पर आ जाएगा तो राज्यकर्मी का दर्जा नहीं मिलेगा।
हम्म, हम्म। हम्म। नहीं मिलेगा जी।
इसके बावजूद टीचर एक, एकजुट हुए, संघर्ष किए, सब्र का परिचय दिए और अंततः सरकार को करना पड़ा।
हम्म, हम्म। जी। हम्म।
लेकिन ये सच बात है कि सरकार की तरफ से जो नियमावली पहले एक बार ड्राफ्ट लाया गया था और ड्राफ्ट लाने के बाद जो सुझाव मांगे गए थे, हम लोगों ने सुझाव दिए, उस सुझाव पे हमने काम किया।
हम्म, हम्म, हम्म। बिल्कुल जी। हम्म, हम्म।
माननीय शिक्षा मंत्री जी से मिल करके उन तमाम बिंदुओं पर एक एक करके चर्चा हुई और उस बिंदुओं को स्वीकृत करवाया गया।
जी, जी। हम्म, हम्म।
इसके बावजूद जब आ, फाइनल फाइनल ड्राफ्ट फाइनल जब नियमावली अभी रिलीज़ हुआ है, उसमें कुछ कमियां हैं।
फाइनल नियमावली जी। हम्म, हम्म। कुछ कमियां हैं, Sandeep Saurav भी मानते हैं।
जी जी मैं मानता क्या हूँ, मैं मैं पहले से मैं दो दिन पहले आपको कहा था कि शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव जो चाहते हैं जो चाहते हैं उनको लगता है कि शिक्षक संगठनों के सुझाव का मतलब नहीं है, कोई जनप्रतिनिधि कोई सुझाव देता है तो उसका मतलब नहीं है।
जी। जी, जी। अड़े हुए हैं। जी, जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
उनका एकमात्र उद्देश्य है कि किसी तरीके से टीचर्स को टारगेट में लिए रहना है।
हम्म हम्म।
अगर उनका बस चलता तो राज्यकर्मी का दर्जा भी नहीं मिलता।
जी। अच्छा, राज्यकर्मी का दर्जा भी नहीं मिलता।
ये सिर्फ इसलिए हुआ कि महागठबंधन की सरकार थी, ये इसलिए हुआ कि Bihar के लाखों शिक्षक एकजुट होकर के संघर्ष करने के लिए तैयार थे, और इसलिए भी हुआ कि हम लोगों ने इसकी जो रणनीति बनाई, उसमें जो हम लोगों ने तर्क को डेवलप किया, उससे सरकार को अंततः कन्विंस होना पड़ा।
जी। हम्म हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल जी। हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
तो हमें लगता है कि शिक्षा विभाग के अधिकारियों को ये लगा लगा होगा कि जब सरकार ने आदेश दे दिया है, जब माननीय मुख्यमंत्री महोदय ने 15 अगस्त को कह दिया है कि राज्यकर्मी बनाएंगे, तब भी कुछ न कुछ ऐसा पेंच लगा दिया जाए जिससे शिक्षक को टारगेट किया जाए।
हम्म। जी जी जी। कह दिया है। बिल्कुल बिल्कुल। जी। बिल्कुल जी।
अब जैसे ये जो नियम लाया गया है कि अगर आपको राज्यकर्मी होना है और आप सक्षमता परीक्षा देते हैं तो उसी समय आपको तीन जिला चुनना पड़ेगा।
हम्म। हम्म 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 हम्म।
क्यों जिला चुनना पड़ेगा?
बिल्कुल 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 जी।
अगर हम किसी किसी स्कूल में नियोजित शिक्षक हैं और हम इसमें पढ़ाना चाहते हैं तो हमको राज्यकर्मी बनाएंगे तो इसका मतलब ये नहीं कि हमको यहाँ से उठा करके बेतिया फेंक दीजिएगा या रोहतास कर दीजिएगा।
जी जी जी। हम्म हम्म हम्म। हम्म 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 बिल्कुल जी। बिल्कुल।
ये जो शिक्षकों को लगातार 300-400 किलोमीटर भेजने का जो इच्छा है, इनको लग रहा है कि इससे शिक्षा व्यवस्था ठीक हो जाएगी, इससे ठीक नहीं होगी, इससे खराब हो जाएगी।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। मतलब देखिए, हमने भी लगातार जैसे ही ये नियमावली आई, जैसे ही मुहर लगी इस नियमावली पर, हमने भी नियोजित शिक्षकों से बातचीत की है। उनको अब आपत्ति है, साफ कह रहे हैं कि एक बार फिर से हम लोगों को ठगा गया है। यही बात कह रहे हैं कि जिस तरह से आपने जिला अलॉटमेंट के लिए क्राइटेरिया फिक्स कर दिया है, कह दिया है कि मेधा सूची के आधार पर जिला आवंटित होगा, मतलब कह रहे हैं कि हमारे साथ फिर धोखा हो गया।
इसमें जिला आवंटन का कोई जगह नहीं चाहिए था, मतलब जो जहां पे है वो रहें, और चूंकि आप राज्यकर्मी हो गए तो ऐच्छिक ट्रांसफर जो पहले से सेवा शर्त नियमावली 2020 में भी हालांकि प्रावधान था, उसको इस ये कह के टाला जाता रहा कि चलिए जब राज्यकर्मी हो जाएंगे लोग तो अपने से ऐच्छिक ट्रांसफर होगा।
नहीं चाहिए थी जी। हम्म हम्म। हम्म। बिल्कुल जी। जी जी। बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म।
तो ऐच्छिक ट्रांसफर जब होने की बात थी तो सिर्फ ऐच्छिक ट्रांसफर कीजिए, सबको अनिवार्य रूप से नए जगह पर पदस्थापित करेंगे तो ये अलग तरह का अनार्की पैदा होगा।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
हम ये कहते हैं कि एक तो ये कमी है सक्षमता परीक्षा को लेकर के, सरकार ने भी कहा, हमने भी कहा, शिक्षक संगठन भी इसके लिए तैयार हुए, उसमें कानूनी एक अड़चन है, कानूनी एक बाध्यता थी, लेकिन ये प्रतिस्थापन वाला जो मामला है इसको तत्काल सरकार इस पर पुनर्विचार करे, इसमें संशोधन करे।
ठीक है। हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म। जी जी जी। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म। चाहते हैं आप कि एक बार फिर से नियमावली में संशोधन हो?
हम तो निश्चित तौर से देखिए, एक जो बड़ी इस लड़ाई को सरकार ने जो किया, इसको हम बड़ी जीत मानते हैं, ठीक, इसमें कोई इफ बट किंतु परंतु नहीं है, क्योंकि नियोजन प्रथा Bihar से खत्म हो सकता है इसी माध्यम से।
जी। जी। बड़ी जीत मानते हैं। हम्म। हम्म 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 हम्म। बिल्कुल बिल्कुल जी।
अलग अलग नियोजन इकाइयों में लोग बटे हुए थे, कोई व्यवस्था नहीं था।
हम्म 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 हम्म। बिल्कुल।
अब सब सरकारी कर्मी हो गए, टीचर्स का सम्मान बढ़ेगा, ये सब बातें हैं।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
तो ये तो बड़ा जीत है, लेकिन कुछ लड़ाइयाँ बची हुई हैं, कुछ मामले बचे हुए हैं, उसको भी लग करके हम लोग शिक्षक संगठनों की बैठक करेंगे, बात करेंगे और इस नियमावली में और क्या-क्या कमियाँ हैं।
बड़ी जीत है जी। हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म। जी। उस पर भी विचार होगा।
हाँ, मेरे ख्याल से अधिकांश बातें तो शामिल कर ली गई है, एक दो पॉइंट मेरे ख्याल से जो है वो उसी को ठीक करना है।
लेकिन लेकिन हमें याद है जी। जी, वो जो एक दो पॉइंट है वो हम आपको याद दिला दें क्योंकि लगातार आपसे हमारी बात होती आई है। पहला जो पॉइंट है जिसका जिक्र आप बार बार करते हैं वो पॉइंट ये है कि बिना शर्त राज्यकर्मी का दर्जा दीजिए, लेकिन आपने कहा था कि उसमें कुछ टेक्निकल समस्याएं हो सकती हैं, कुछ लीगल पेंच फंस सकता है, तो उससे भी आपने ऐतराज़ नहीं किया था। लेकिन एक बड़ी बात जो Sandeep Saurav लगातार कहते आए हैं, जब भी आपने हमसे बातचीत की आपने कहा था कि विशिष्ट नाम से हमें आपत्ति है, लेकिन हमने देखा कि नियमावली आ गई है और विशिष्ट का विशिष्ट ही है, मतलब कोई बदलाव नहीं हुआ है, कोई संशोधन नहीं हुआ है।
निश्चित तौर इसमें इसमें हमें लगता है कि इसमें जो बातचीत हुई है, मेरे ख्याल से सामान्य प्रशासन विभाग जो है उनका सजेशन है कि आप किसी संवर्ग को एक साथ ला रहे हैं राज्यकर्मी के रूप में तो उनका नाम अलग रखना पड़ेगा।
जी। हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
इस, इस तरह का कुछ एग्जाम्पल उन लोगों ने दिया।
ठीक है, कितने सहमत हैं आप इस एग्जाम्पल से?
मैं अब देखिए, मैं तो कानूनविद हूँ नहीं, मैं तो सामान्य प्रशासन विभाग का कोई पुराना जो अधिकारी होंगे, जो पुराने अफसर कर्मचारी होंगे, वो डिटेल से बता पाएंगे कि क्या ऐसा ज़रूरी होता है कि अगर कोई पूरा संवर्ग, पूरा नियोजित शिक्षक एक साथ राज्यकर्मी बनते हैं तो इनका कोई नाम अलग से नाम दिया जाए।
जी जी। जी। हम्म हम्म हम्म। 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 जी जी जी। कोई नाम, बिल्कुल। हम्म।
मैं इसे सहमत नहीं हूँ। मैं चाहता हूँ कि समान रूप एक तरह से नाम हो, विद्यालय प्राध्यापक, विद्यालय अध्यापक के नाम से रहता तो ज़्यादा अच्छा था।
नहीं है सहमत जी। हम्म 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 हम्म। हम्म हम्म हम्म।
लेकिन ये जो टॉर्चर करने वाला जो पॉइंट है, ये नाम नहीं है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
टॉर्चर हो, चूँकि ये जिला आवंटन जो आपने अनिवार्य कर दिया, सबको हटना ही पड़ेगा, ये ठीक नहीं है।
जिला आवंटन। जी जी जी। हम्म हम्म हम्म।
और इस संबंध में हम लोग फिर बात करेंगे।
फिर बात करेंगे, लेकिन एक बात तो तय है ना संदीप जी कि हम लगातार देखते हैं कि आप लोग जितना भी चिल्ला लीजिए, जितना भी कह दीजिए, KK Pathak जरा सा भी इधर से उधर नहीं होने वाले। मतलब वो अड़े हुए हैं, वन मैन आर्मी है, जो चाहेंगे वही करेंगे। हमने देख लिया ना तो विशिष्ट हटा और ना ही सक्षमता परीक्षा कैंसिल हुई। मतलब कि जो सुझाव दिए गए थे एक लाख से ज्यादा सुझाव थे और यही दो बातों पर सबसे ज्यादा सुझाव दिए गए थे, लेकिन कोई बदलाव नहीं।
नहीं, सुझाव के बारह बिंदु थे, आपको मैं बता दूं, हमने जो सुझाव दिए थे उसमें कई एक बिंदु थे, तो सारे बिंदु नहीं मानेगा ऐसा नहीं है।
जी। हम्म हम्म। जी। हम्म। नहीं, जो लोगों ने सुझाव एक लाख भेजे थे।
लोगों का भी मैं बता रहा हूँ, लोगों का ही बता रहा हूँ, सब लोगों का जो सुझाव गया था उसमें कई बिंदुओं पर सुझाव था, उसमें से कई सुझाव माने गए।
जी। हम्म। जी। ठीक है। जी जी जी।
और आप कह रहे हैं KK Pathak के सामने किसी का कुछ नहीं हो रहा है, लेकिन KK Pathak के नहीं चाहने के बावजूद राज्यकर्मी का तो अनाउंसमेंट हुआ है ना,
मिला मिला जी। हम्म हम्म। लेकिन सुझाव पर कहाँ काम हुआ?
सुझाव पर काम हुआ।
विशिष्ट का विशिष्ट है, बिना शर्त राज्यकर्मी का दर्जा कहाँ मिला?
मैं मैं तो कह रहा हूं कि मैं तो कह ही रहा हूं कि लेकिन ये तो उनकी गलती है ना।
अच्छा।
ये तो शिक्षकों को लगातार टारगेट पे रखना, ये तो उनकी मंशा एक है।
हम्म हम्म हम्म। KK Pathak जी की।
KK Pathak जी की कहिए या सरकार का भी मैं कह सकता हूँ, सरकार को दिखता नहीं है क्या?
जी। हम्म।
ऐसा तो बात है नहीं, सरकार भी देख रही है कि क्या चीज़ें चल रही है।
हम्म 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 हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो इसलिए हम चाहेंगे कि इस नियमावली के आने के बाद एक कॉन्क्रीट मांग को लेकर के सरकार के पास जाया जाए।
हम्म। जाया जाए।
निश्चित तौर से हम जाएंगे और उसमें जहाँ पे कमी है, खास करके ये एक बिंदु,
जी। हम्म हम्म हम्म।
क्योंकि परीक्षा वाले पे भी इनका कहना है कि लीगल अड़चन है, अगर बिना विशिष्ट पे कह रहा है, विशिष्ट पे भी इनका कहना है कि कोई नामावली देना पड़ेगा।
लीगल अड़चन है, विशिष्ट पे भी आप कह रहे हैं लीगल अड़चन है, बिल्कुल कोई तो नाम देना पड़ेगा जी।
हाँ, कि इनका इनका कहना है कि कोई नाम देना पड़ेगा, आप नाम बताइए, तो इसलिए हमने विशिष्ट शिक्षक कर दिया।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है।
और वो कोई छोटा समुदाय नहीं होगा, चार लाख लोग होंगे तो एक बड़ा विशिष्ट शिक्षक होगा, एक बड़ा हो जाएगा।
हम्म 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 बिल्कुल बिल्कुल। हम्म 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 हम्म
तो हम लोग सरकार से बात करेंगे इस संबंध में।
हम्म
फिलहाल इतना ज़रूर है कि शिक्षकों की एक लंबी जो मांग थी उसको सरकार ने सुना, उसमें से कुछ कमियां भले है, लेकिन उस कमियों को भी दुरुस्त किया जा सकता है, करना चाहिए सरकार को,
हम्म हम्म। जी जी जी। हम्म हम्म। करना चाहिए। और आप लोग यहाँ पर नहीं रुकेंगे, मुख्यमंत्री जी से भी मुलाकात होगी इसको लेकर।
हाँ, हम लोग बात करेंगे और हम लोग जल्दी ही इस मामले में एक चिट्ठी देंगे कि इसमें ये कमी जो है इसको दुरुस्त कीजिए।
हम्म। इसको दुरुस्त कीजिए। तो सुना आपने क्या कुछ बता रहे हैं Sandeep Saurav जी। देखिए, बता दिया है कि ये तो हमारी पहली जीत है, लेकिन अभी भी लड़ाई बाकी है और आगे भी कई ऐसे बिंदु हैं जिन पर संशोधन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो अब देखना होगा कि आगे क्या कुछ होता है, लेकिन इस तरह के तमाम अपडेट्स के लिए ऐसे ही हमारे साथ बने रहिएगा और देखते रहिएगा live cities. बहुत शुक्रिया।